जिक्र किया जम्मू कश्मीर का भी, क्योंकि जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव का जो दूसरे चरण का मतदान है वो फिलहाल चल रहा है। इस चरण की अगर बात की जाए तो आपको बता दें, इस चरण में छह जिलों के 26 विधानसभा सीटों पर वोटिंग इस वक्त हो रही है, जिनमें तीन जिले जम्मू डिवीजन के हैं और तीन जिले घाटी के शामिल हैं। प्रमुख उम्मीदवारों की बात करें तो इसमें पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला, जेके पीसीसी अध्यक्ष तारिक हामिद कर्रा और बीजेपी जम्मू कश्मीर प्रमुख रविंद्र रैना की किस्मत दांव पर लगी हुई है। अलग अलग जो क्षेत्र हैं उनकी तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके को लेकर लगा बड़ा रुझान नजर आ रहा है। जम्मू कश्मीर विधानसभा के दूसरे चरण की अगर हम बात करें तो सुबह 11 बजे तक चौबीस दशमलव एक शून्य प्रतिशत मतदान यहां दर्ज किया गया है। बड़गांव में पच्चीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत, गांदरबल में सत्ताईस दशमलव दो शून्य प्रतिशत, पुंछ में तैंतीस दशमलव शून्य छः प्रतिशत, राजौरी में तीस दशमलव शून्य चार प्रतिशत, रियासी में तैंतीस दशमलव तीन नौ प्रतिशत और श्रीनगर में ग्यारह दशमलव छः सात प्रतिशत मतदान ग्यारह बजे तक दर्ज किया गया है। हालांकि लगातार जो ये आंकड़े हैं अब इसमें बदलाव भी होगा और अलग तरह का जो उत्साह है वो देखने को मिल रहा है जब हम बात कर रहे हैं जम्मू कश्मीर में दूसरे चरण के मतदान को लेकर। तो अलग-अलग क्षेत्रों में अगर बात की जाए किस तरीके से देखिए, पुंछ की हम बात करें तो 33 प्रतिशत से अधिक जो मतदान है वो 11 बजे तक यहाँ दर्ज किया गया है। राजौरी में भी 30 प्रतिशत से अधिक मतदान दर्ज हुआ है। ये तमाम क्षेत्र, रियासी की भी अगर बात की जाए तो यहाँ भी 33 प्रतिशत से अधिक जो मतदान है वो सुबह 11 बजे तक दर्ज किया गया है। इसके साथ ही जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के लिए जम्मू के उत्तरी क्षेत्रीय लेखा प्रशिक्षण संस्थान में प्रवासी मतदाताओं के लिए मतदान केंद्र स्थापित किए गए। सुबह से ही इस मतदान केंद्र में मतदान जारी है। साथ ही सबसे पहले वोट डालने वाली मतदाता ने केंद्र में पौधारोपण भी किया। तो ये एक अनूठी पहल जो सबसे पहले पहुंचा, उन्होंने पौधारोपण भी किया। और राज्य में हो रहे दूसरे चरण के चुनाव को देखने के लिए कई देशों के वरिष्ठ राजनयिकों का एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल जम्मू कश्मीर के दौरे पर है। राजनयिकों का ये प्रतिनिधिमंडल मतदान प्रक्रिया देखने के लिए बडगाम क्षेत्र के एक मतदान केंद्र पर पहुंचा। इस प्रतिनिधिमंडल में अमेरिका, मैक्सिको, गुयाना, दक्षिण Korea, Somalia, Panama, Singapore, Nigeria, Spain, दक्षिण Africa, Norway, Tanzania, Rwanda, Algeria, Philippines के राजनयिक शामिल हैं। इस दौरे का उद्देश्य घाटी में चुनावी प्रक्रिया के शांतिपूर्ण संचालन और लोगों की बड़े पैमाने पर भागीदारी को प्रदर्शित करना है। और लोकतंत्र के इस पर्व को देखने के लिए विदेशी राजनयिकों का एक जो समूह है वो भी पहुंचा हुआ है। बड़गाम में एक मतदान स्थल केंद्र पर यह पहुंचा। शांतिपूर्ण ढंग से लगातार मतदान जम्मू कश्मीर में हो रहा है। और इस दूसरे चरण की अगर हम बात करें जिसका फिलहाल मतदान चल रहा है, इसमें मतदान करने वाले लोगों में उत्साह सीधे तौर पर देखा जा सकता है। श्रीनगर की जादीबल विधानसभा में लोग वोट डालने शिकारा और नाव के सहारे पोलिंग बूथ तक आ रहे हैं। देखिए श्रीनगर से हमारे संवाददाता की एक खास रिपोर्ट।
विधानसभा के इस समय हम एक बूथ पर मौजूद हैं और बूथ पर आने के लिए लोगों को शिकारा से आना पड़ रहा है। दरअसल ये बूथ जो है डल लेक के दूसरे किनारे पर बनाया गया है, लेकिन वोटर्स का आप उत्साह देख सकते हैं। अपनी सरकार चुनने के लिए जो वोटर हैं वो शिकारा का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि अपने वोट को कास्ट कर सकें, अपनी सरकार को चुन सकें। जम्मू कश्मीर में 10 साल बाद चुनाव हो रहे हैं और 10 साल बाद चुनाव के ये नज़ारा देखने को मिल रहा है। वोटर उत्साहित है और जो जम्मू कश्मीर वोट ना करने के लिए जाना जाता था, इस बार लगातार बम्पर वोटिंग हो रही है। और आप देख सकते हैं कुछ लोग यहाँ वोट कास्ट करने आए। सर, आप वोट कास्ट करने आए हैं?
हाँ जी, वोट
किन मुद्दों के आधार पर आप वोट देने आए हैं, क्या दिमाग में है इस समय आपके?
बस थोड़ा हालात ठीक हो जाए और क्या।
यूनिस भाई, इतनी मशक्कत करके आप यहाँ वो बूथ तक आए हैं, लग रहा है कि अब लोगों का डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में विश्वास है और अपनी नई सरकार चुनने जा रही है?
I hope so, everything will be okay. That will be good.
कैसा लग रहा है 10 साल बाद वोट कास्ट करके? आप शायद पहली बार वोट कास्ट कर रहे होंगे।
Exactly.
Ji.
We are first time. Mr. Junaid Matu, We are trying to do it best for them.
ji. तो हमारे साथ ये वोटर थे जिनका कहना है कि ये पहली बार वोट कास्ट कर रहे हैं और इतना संघर्ष करके ये लोग पोलिंग बूथ तक आ रहे हैं। कैमरा पर्सन अनिकेत के साथ निशांत राय, DD News, श्रीनगर।
और इस पर आइए अब और ज़्यादा जानकारी के लिए रुख कर लेते हैं हमारे संवाददाता निशांत राय जो हैं लाल चौक से और रमा त्यागी श्रीनगर से फिलहाल हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। इनका रुख हम सीधा कर लेते हैं। सबसे पहले निशांत, आपसे मैं जानना चाहूँगा, जिस तरीके से हमने देखा कि लोग अब वोट के ज़रिए वोट डालने जो पहुँच रहे हैं और कहीं ना कहीं अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रहे हैं और एक जो भावना है, एक जो उत्साह देखने को मिल रहा है लोकतंत्र के इस पर्व के लिए, किस तरह का माहौल और ख़ासतौर से किस तरह का उत्साह?
देखिए, बिल्कुल ये बदला हुआ कश्मीर है और बदले हुए कश्मीर में दूसरे चरण के चुनाव हो रहे हैं। ऐसे में यहाँ के लोग जो डेमोक्रेसी को मजबूत करने के लिए आज अपने अपने पोलिंग बूथ तक जा रहे हैं और जिस तरीके से कश्मीर में अगर चुनाव की बात करें, एक दहशत होती थी, एक डर होता था, उस डर को आज लोग अपनी वोट की ताकत से ख़त्म करते हुए नजर आ रहे हैं। मैं जैदीबल में मौजूद था जब आपने ये रिपोर्ट दिखाई किस तरीके से जैदीबल के एक पोलिंग बूथ पर लोग शिकारा के सहारे, नाव के सहारे पहुंचकर वोट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस लोकतंत्र में जो वोटर है वो कितना मजबूती के साथ अपनी नई सरकार को चुनने जा रहा है। इसके अलावा बात की जाए तो जो तमाम लोग थे, खासकर हुर्रियत के जो नेता थे, एक दौर में विरोध किया करते थे, आज वो सभी लोग पूरी तरीके से गायब नजर आ रहे हैं। और सभी जो लोग एक जमाने में इलेक्शन को लेकर विरोध करते थे वो राजनीतिक दलों के साथ भी खड़े हुए नजर आ रहे हैं। तो कश्मीर की सियासत की एक सबसे बड़ी बात है और सबसे बड़ी एक तरीके से कामयाबी इसको केंद्र सरकार की कहा जाएगा। कम से कम लोग पोलिंग बूथ तक जाने लगे हैं और वोटिंग परसेंटेज की बात करें तो 10 साल पहले श्रीनगर का वोटिंग परसेंटेज काफ़ी कम रहा था, लेकिन इस बार उम्मीद की जा सकती है कि पिछली बार से ज़्यादा जो वोटिंग परसेंटेज है वो बढ़े। और सबसे बड़ी बात है कि बिना दहशत के लोग अपनी नई सरकार चुन रहे हैं और जैसा कि हमने लोगों से बात की है तो एक तरीके से भयमुक्त वातावरण जरूर अभी श्रीनगर में दिखाई दे रहा है।
जी। हम्म।
मैं अलग अलग समय पर अलग अलग विधानसभाओं में घूम रहा हूं। इस समय मैं लाल चौक पर एक पोलिंग बूथ के बाहर खड़ा हूं और यहां भी कुछ कमोवेश स्थिति ऐसी है, वोटर निडर होकर आ रहे हैं और अपने मुद्दों के आधार पर अपनी सरकार को चुन रहे हैं।
जी। जी बिल्कुल निशांत, जाहिर तौर पर जो अपने अपने मुद्दे हैं इन मतदाताओं के, उनको लेकर ये आगे बढ़ रहे हैं। रमा, आपसे भी जानना चाहेंगे अभी कौन से पोलिंग बूथ पर आप मौजूद हैं और अगर बात की जाए ना सिर्फ एक उत्साह उमंग वो तो नज़र आ ही रहा है, लेकिन जब हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर में एक विकास की जो बयार बही है और अब जिस तरीके से चुनाव संपन्न हो रहे हैं, इसको लेकर एक विश्वास जो है वो बढ़ता नजर आता है और उसी वजह से जमहूरियत का जश्न जो है वो यहाँ नज़र आ रहा है।
जमहूरियत का जश्न नजर आ रहा है और जो विश्वास की आप बात कर रहे हैं वो तब नजर आता है अगर आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं जो लंबी लाइनें हैं, अभी धूप है यहाँ पर, उसके बावजूद सुबह यहाँ पर इतनी भीड़ थी कि आ, हमें कैमरा रखने के लिए, ट्राइपॉड रखने के लिए सड़क पर थोड़ा दूर जाना पड़ा था।
जी।
लाल चौक से लेकर घाटी के जो सुदूर इलाके हैं वहां पर इसी तरह का कमोबेश चारों तरफ माहौल नजर आ रहा है। लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि ये हमारे लिए ईद के त्योहार जैसा है, ये हमारे लिए दिवाली के त्योहार जैसा है। एक दशक के बाद यहाँ पर चुनाव हो रहे हैं। 370 के बाद विधानसभा चुनाव ये पहला है, लोकसभा चुनाव पहले हो चुका है। और वो इलाके जो कि माने जाते थे जहां पर मत प्रतिशत बहुत ही कम रहता था, जो मतदाता थे उनकी बहुत ज्यादा उनका इंटरेस्ट भी नहीं रहता था और कई बार कई तरह का थ्रेट होता था।
हम्म।
बहुत सारे लाल चौक के पास ऐसे इलाके हैं जहां से निशान तभी मौजूद हैं।
जी।
वहां पर कुछ कुछ इलाके कुछ कुछ अलगाववादी नेताओं के नाम पर थे कि ये उनका इलाका है, उनका इलाका है, यहाँ नहीं जाना है, वहां नहीं देखना है, ये सब है।
हम्म।
लेकिन अब निर्भीक होकर जिस तरह से कैंपेनिंग हुई, जिस तरह से मतदाता निकल रहा है, तो ये जमहूरियत में विश्वास की बात है। वो जो विश्वास आया है और तमाम जो अलगाववादी तब नेता थे वो अब खुद मेन स्ट्रीम में आकर चुनाव लड़ रहे हैं।
जी।
गांदरबल में मैं मौजूद हूँ और गांदरबल में आप देखिए कि उमर अब्दुल्ला के लिए जो मुकाबला है नेशनल कॉन्फ्रेंस का कितना मुश्किल हो गया।
जी।
परंपरागत सीट उनकी कही जाती थी।
हम्म।
शेख अब्दुल्ला से लेकर फारूक अब्दुल्ला से लेकर उमर अब्दुल्ला तमाम इस सीट पर प्रतिनिधित्व करते हुए नजर आए। लेकिन अब देखिए इस बार का जो मुकाबला है, उमर अब्दुल्ला जब आए तो उन्हें अपनी टोपी उतारकर लोगों से वोट के लिए अपील करनी पड़ी। और उसके साथ ही अगर मुकाबला देखते हैं तो उनका जो मुकाबला जो एनसी के 2014 के पहले कैंडिडेट यहां से जीते थे वो अब निर्दलीय उनके सामने खड़े हैं।
जी।
पीडीपी का एक मजबूत उम्मीदवार उनके सामने खड़ा है। इसके अलावा अपनी इसके अलावा जो इंजीनियर रशीद हैं उनकी पार्टी ने उम्मीदवार खड़ा कर दिया है।
जी।
गांदरबल जिले के जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट थे नेशनल कॉन्फ्रेंस के, वो निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं उमर अब्दुल्ला के खिलाफ।
जी। हम्म।
तो कितनी आप देखिए बहुकोणीय लड़ाई है, लेकिन लोगों के पास चेहरों का ऑप्शन भी है। पहले लोगों के पास ऑप्शन नहीं होता था, चेहरे नहीं होते थे।
जी।
अब वो कहते हैं वो बदलाव चाहते हैं, नया चेहरा चाहते हैं, तो किस चेहरे को चुनते हैं, क्योंकि सबके अपने दावे हैं पॉलिटिकल दलों के, और सभी जो मतदाता है उनके मन में उनकी अपनी इच्छाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, उनके अपने मुद्दे हैं।
जी। जी।
जीतता कौन है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन लोग जो इतनी बड़ी संख्या में निकल कर आ रहे हैं ना, ये अपने आप में नए कश्मीर की नई बदलती हुई तस्वीर को दिखाता है।
जी बिल्कुल, जाहिर तौर पर बदलते हुए कश्मीर की ये तस्वीर है, फ़िज़ा किस तरीके से बदली हुई नज़र आ रही है। और ख़ासतौर से निशांत, अगर हम वोटिंग परसेंटेज की बात करते हैं, क्योंकि कई जगह हमने देखा है कि 11 बजे तक ही 30% से अधिक की जो वोटिंग है वो दर्ज की गई है। रियासी की बात की जाए, जो दूसरी जगह हैं, ऐसे में क्या माना जाए, क्या दूसरे चरण में भी रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग जो है वो नज़र आने वाली है?
देखिए, 11 बजे तक पूरे जम्मू एंड कश्मीर में लगभग 24 फीसदी के आसपास वोटिंग परसेंटेज निकल कर आया था और कुछ इलाकों में ये वोटिंग परसेंटेज 30 फीसदी से ज़्यादा हुआ था।
हम्म।
श्रीनगर में हालांकि 12 फीसदी के आसपास जो है वोटिंग परसेंटेज था, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि पिछली बार का रिकॉर्ड ज़रूर टूटेगा। और जैसे कि पहले चरण में बम्पर वोटिंग हुई थी, दूसरे चरण में भी ये बम्पर वोटिंग होगी और यही एक सबसे बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि अगर पिछले चरण की बात की जाए तो वहां पर साउथ कश्मीर केवल एक ऐसा इलाका था जहां पर डर था कि शायद वोटिंग परसेंटेज उस तरीके की ना हो, लेकिन वोटर्स निकले, मतदाताओं ने आकर मतदान किया, अपनी नई सरकार को चुनने का काम किया।
जी। हम्म। हम्म।
और दूसरे चरण की अगर बात की जाए तो सबसे ज्यादा श्रीनगर का इलाका, क्योंकि इसको हुर्रियत के जो तमाम नेता हैं उनके प्रभावित इलाकों में कहा जा सकता है, चाहे लाल चौक विधानसभा की, की बात की जाए, जैदीबल की बात की जाए और भी श्रीनगर में बाकी विधानसभाओं की बात की जाए तो यहाँ पर वोटिंग परसेंटेज जो है बहुत कम रहा करता था।
जी। हम्म।
लगभग अगर 2014 की बात करें तो 20 से 30 फीसदी में ही टोटल श्रीनगर की आठों विधानसभा में वोटिंग परसेंटेज था।
जी।
लेकिन इस बार उम्मीद की जा रही है कि जब 11 बजे तक ये 12 फीसदी के आसपास हो चुका है तो ये कम से कम 40 फीसदी से ऊपर जाएगा जब बैलेट जब ईवीएम मशीन लॉक की जाएंगी, यानी कि शाम तक।
जी बिल्कुल, उम्मीद यही है कि बम्पर वोटिंग जो है, जी। जी बिल्कुल, बम्पर वोटिंग जो है वो नजर आएगी। फिलहाल जम्मू से हमारे संवाददाता अमरिंद भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अमरिंद, जम्मू की का हाल जो है वो आपसे जानना चाहूँगा, किस तरीके से लगातार जो मतदाता हैं उनमें उत्साह नजर आ रहा है, लंबी लंबी कतारें और उसके साथ साथ जो विश्वास है लोकतंत्र में को लेकर, कैसे उसकी बानगी वहां नजर आ रही है?
देखिए मुकुल, इस समय अगर बात करें जम्मू की तो जम्मू के एक मैं विशेष केंद्र में खड़ा हुआ हूं और ये वो केंद्र है जो चुनाव आयोग ने जो पूरे देश में साढ़े पंद्रह हजार जो प्रवासी कश्मीरी हैं, यानी कि रेफ्यूजी कश्मीरी हैं, जो माइग्रेट हुए हैं, वो मतदाता हैं इस वक्त, तो साढ़े पंद्रह हजार में से चौदह हजार सात सौ जो मतदाता हैं रेफ्यूजी कश्मीरी, वो यहाँ पर वोट दे रहे हैं।
जी।
और ऐसे 19 सेंटर्स पूरे जम्मू में चुनाव आयोग ने बनाए हैं। और सबसे अच्छी खासियत यह है कि उनको चुनाव आयोग के साथ साथ जो, जो यहाँ पर राहत और पुनर्वास एक विभाग है, उन्होंने बहुत बड़े लेवल पर कैंपेन किया और उन मतदाताओं के पास वो गए और उन्होंने अपील की कि अपने मताधिकार का प्रयोग करें। और जमहूरियत और जमहूरियत के जश्न में अगर आप देखें कि सुबह सात बजे से जो यहाँ का जो माहौल है खासा उत्साहपूर्वक है। एक बानवे साल के बुजुर्ग से अभी मेरी बात हुई, उन्होंने एक बहुत बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि मैं चौंतीस साल पहले मैंने कश्मीर को छोड़ा है और कश्मीर के बाद मैं यहाँ पर रह रहा हूँ, लेकिन मेरा दिल आज भी वहां पर है, मेरी आत्मा आज भी वहां पर है।
जी।
और उन्होंने एक बात और कही कि जिस तरह से धारा 370 और 35 ए हटा है, उसके बाद एक जो अमन दिख रहा है, मैं ये चाहता हूं कि मैं पुराने घर में दोबारा जाऊं। और वो भावुक होते हुए हमारे कैमरे पर रोके, तो एक बड़ी तस्वीर देखने को मिल रही है।
जी।
और कुल मिलाकर कहें तो वो उत्साह जो है वो जम्मू के पूरे जो 19 सेंटर्स है वहां पर नजर आ रहा है। और ये लोग देखिए, जम्मू में कोई चुनाव नहीं, जम्मू के तीन जिले हैं जहां पर आज चुनाव है, जिसमें रियासी है, पुंछ और राजौरी है।
हम्म।
इसके अलावा बात करें घाटी की तो घाटी के तीन जिलों के लिए चुनाव है। लेकिन जो जम्मू में चुनाव हो रहा है, जो मतदाता जम्मू में वोट डाल रहा है, वो घाटी के तीन जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके लिए वोट डाल रहा है, यानी कि पंद्रह सीटों पर जो घाटी में चुनाव है उनके लिए वोटिंग कर रहा है।
जी।
और ये बहुत बड़ी पहल के तौर पर देखा जा सकता है। और इसमें एक अच्छी बात यह है कि चुनाव आयोग ने चौदह हजार सात सौ जम्मू में, इसके अलावा जो जी जी।
जी बिल्कुल, वाकई एक सकारात्मक पहल। जी बिल्कुल, काफ़ी महत्वपूर्ण पहल है और उसी पहल के तहत लगातार जो मतदाता हैं वो अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं। जम्मू से ही हमारे संवाददाता धीरज भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। धीरज, आपसे भी मैं जानना चाहूँगा, लगातार हम अपने दर्शकों को भी दिखा रहे हैं किस तरीके से सुबह से ही जो मतदाता हैं वो किस तरीके किस उत्साह के साथ मतदान कर रहे हैं। लेकिन जब दूसरे चरण की हम बात करते हैं, जम्मू कश्मीर के लिहाज से अगर देखा जाए, कितना महत्वपूर्ण जो इन छब्बीस सीटों पर जो आज वोटिंग हो रही है।
देखिए, दूसरे चरण का जो नतीजा है, दूसरे चरण का जो अभी आज वोटिंग चल रहा है, ये अपने आप में महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस चरण में अगर हम बात कर लें तो 11 विधानसभा सीटें हैं और 11 विधानसभा सीटों में जो 8 विधानसभा सीटें ऐसी है जिसको कि हम कह सकते हैं कि जहां आज तक मतदान कराना चुनौतीपूर्ण रहा है। अगर हम बात करें राजौरी की सीटों की, बात करें हम पुंछ का जो मतदान केंद्र है उनके ऊपर, लेकिन सबसे अच्छी खबर वहीं से आ रही है कि जो 11 बजे तक के जो आंकड़े चुनाव आयोग की तरफ से हमारे पास आए थे, उस उन आंकड़ों के हिसाब से तैंतीस प्रतिशत मतदान पुंछ के इलाकों में हुआ है और 33 परसेंट ये जो मतदान है वो रियासी के इलाके में हुआ है।
जी। हम्म। जी बिल्कुल। हम्म।
तो ये एक जम्मू कश्मीर के जमहूरियत के लिए, बदलते जम्मू कश्मीर के लिए, और जिस तरीके से जम्मू कश्मीर के युवाओं ने, जिस तरीके की यहाँ की महिलाओं ने और जिस तरीके के यहाँ के बुजुर्गों ने जमहूरियत में अपना विश्वास दिखाया है, उससे ज़रूर ये कहा जा सकता है कि जो पिछले जो पहले चरण में जो इकतीस सिक्सटी वन प्रतिशत का जो मतदान हुआ था, ज़रूर आज ये इससे आंकड़े बढ़ सकते हैं।
जी। जी। जी।
और ये ऐसे इलाके रहे, अगर हम पुंछ की बात कर लें, जो फेंसिंग का इलाका है, बॉर्डर का इलाका है, और यहाँ से दहशतगर्दों का जो एक तरीके से ये माहौल, डराने का जो माहौल पहले हुआ करता था, तो इन तमाम चुनौतियों को पार करते हुए और ख़ास करके तब से जबकि यहाँ धारा तीन सौ छहत्तर यहाँ सत्तर और पैंतीस से का यहाँ से खात्मा हुआ, और उसके बाद जिस तरीके से जो ना केवल घाटी में बल्कि जो जो फेंसिंग के इलाके में, बॉर्डर के इलाके।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल, उसी वजह से और भी महत्वपूर्ण है 370 हटने के बाद से पहली बार जो चुनाव हम देख पा रहे हैं और निडर होकर बिल्कुल धीरज जो मतदाता हैं मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। फिलहाल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और आइए।